आप सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कर दीजेगा साथ में गंटी का अप्सन आया तो उससे भी किलिक कर दीजेगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपको focus 3 का setting को open कर लेना है तो आप देख सकते हैं मैं normally आपको दिखा देता हूं कुछ ऐसा इंटरफेस दिख रहा है तो हम सेटिंग में जाएंगे setting में जाने के बाद आपको इस तरीके का interface दिखता है तो क्या करना है उपर के तरफ scroll करना है और यहाँ पर बहुत सारे options दिखने को मिलता है तो हमें क्या करना है sharing वाले options पर click करना है click करने के बाद personal host port का options दिखेगा इस पर click करना है इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे host port password आपको show होना शुरू हो जाएगा यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखना शुरू हो जाएगा और यहाँ से आप इस host port password को यहाँ से हटा करके आप अपना जो भी password add करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं, यहाँ पर राइट पर क्लिक करके आप उसको set कर सकते हैं, ठीक है friends, तो आप जो मर्जी password लिख सकते हैं, जरूरी नहीं है कि कुछ भी, लेकिन 8 digit होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक करके आप जो password है, वो आपका change हो चुका है, तो इसी प्रकार स प्रकार से password चेंज कर सकते हैं, मिलते हैं नेके शूडियों है, बाई बाई